नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और इसी उम्मीद के साथ आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Chennai Super Kings versus Mumbai Indians के बीच होने वाले आज के शाम के मैच को लेके, जो कि एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है। देखिए दोस्तों, जो मुंबई इंडियंस की टीम है ना, वो ओवरऑल I P L से बाहर हो चुकी है, लेकिन चेन्नई सुपर किंग्स के अभी भी है वो मैच जब आप लोग काउंट करते हैं तो अभी भी चांसेस बन रहे हैं। तो चेन्नई सुपर किंग्स की टीम इस मैच को जीतना चाहेगी और एम आई की टीम है वो चेन्नई को यहां से हराकर बाहर करना चाहेगी, क्योंकि चेन्नई आज का मैच अगर हारती है तो फिर चेन्नई भी है वो मुंबई के साथ पूरे I P L से बाहर हो जाएगी। तो क्या कुछ होने वाला है, चलिए आगे इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों फाइनल अपडेट के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल पर जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। जो आप ये वीडियो देख रहे हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, जहां से आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, आपको उसी लिंक से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है, क्योंकि काफी लोग हैं वो टेलीग्राम चैनल पे सर्च जाके कर रहे हैं, जिससे कि वो फेक चैनल से जाके जुड़ रहे हैं और वहां पे हमारे नाम पे कुछ लोग प्राइम टीम उनको देते हैं, पैसे लेते हैं। कल का ही मामला है, मैंने आपको कल रात ही मैसेज किया था कि एक यूजर की वजह से बहुत है आज बुरा लगा, क्योंकि उसने गलत चैनल को ज्वाइन किया, वहां पे उसने उन्नीस सौ रुपए पे किए और वो मेरे इंस्टाग्राम पे अकाउंट पे जाके है वो गलत गलत कमेंट कर रहा था। हालांकि मैं, मैंने उससे बात भी की है। तो यही चीज बोलूंगा भाई, डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना। हमने ना तो कभी किसी से एक पैसा लिया है और ना हम पैसे लेने वालों को सपोर्ट करते हैं। मैं आपको हमेशा से बोलते आ रहा हूं, अगर आपसे कोई भी पैसा मांग रहा है तो उसके चैनल को आप छोड़ दीजिए, वो ना तो आपको कभी जिता सकता है और ना कभी जिता पाएगा। तो डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से आप लोग है वो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको फाइनल टीम भी मिल जाएगी। अब देखिएगा पिच पिच वेन्यू को लेकर बात करते हैं। वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में मैच खेला जाएगा। PITCH REPORT अगर मैं आपको बताऊं दोस्तों, देखिए जो स्टार्ट के मैचेस थे ना, वहां पे स्विंग काफी ज्यादा मिल रहा था, पेसर्स डोमिनेट कर रहे थे और वहां पे ना वो ज्यादा हाई स्कोरिंग मैचेस नहीं हो रहे थे। जहां तक आपको याद होगा ये वो मैचेस है, आप लोग देख सकते हैं, low scoring average, low scoring average, average. तो ये वो मैचेस है जहां पे शुरुआत में रन्स नहीं बन रहे थे। लेकिन दोस्तों लास्ट के कुछ मैचेस है ना, यहां पे थोड़ी सी एक तो स्विंग थोड़ी सी कम देखने को मिली है, प्लस यहां पे बैट्समैन को सपोर्ट मिल रहा है, यानी कि रन्स यहां पे अच्छे खासे बन रहे हैं। स्लो पिच आपको देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि काफी मैचेस यहां पे खेले जा चुके हैं, तो यहां पे आपको एक स्लो पिच देखने को मिल सकते हैं, यानी कि यहां पे जो स्पिनर्स है वो फास्टर्स के कंपैरिजन में या फिर इक्वल है, वो आपको यहां पे सपोर्ट आपको विकेट्स निकाल के दे सकते हैं। इस चीज का आप लोग ध्यान रखना। पहले बैटिंग करेगी उस टीम के लिए कहीं ना कहीं थोड़ी सी प्रॉब्लम रहेगी, क्योंकि ड्यू कहीं ना कहीं एक फैक्टर रहेगा और ड्यू यहां पे आपको देखने को मिल सकते हैं।
अब इस सीजन के जो मैचेस है वो आप लोग यहां से देख सकते हो। ये देखिए दोस्तों, ये जो आप नीचे के मैचेस देख रहे हैं ना, ये जो आप नीचे के मैचेस देख रहे हैं, ये देखिए ये आरसीबी लास्ट मैच है जहां पे आरसीबी ने एक सौ बानवे किए थे, एस आर एच एक सौ पच्चीस रन बना पाए थे, स्पिनर्स ने यहां पे डोमिनेट किया था। ये पंजाब ने एक सौ नवासी किए, आर आर ने चेस भी कर लिया, यहां पे भी स्पिनर्स ने फास्टर्स के बराबर विकेट्स निकाले। ये एक बीच में लो स्कोरिंग मैच हो गया, बाकी यहां पे हाई स्कोरिंग मैचेस लास्ट के कुछ मैचेस से देखने को मिल रहा है। और जहां तक मुझे लग रहा है एक सौ सत्तर वाला मैच आपको इजीली इस मैदान पे, ये जो मैच है एक सौ सत्तर वाला मैच है, आपको आसानी से देखने को मिल सकता है। बाकी जो मैंने आपको बता दिया कि स्पिनर्स आप लेके जा सकते हो, इस चीज को आप लोग फॉलो कर सकते हो। यहां पे सीएसके की प्लेइंग इलेवन देखिएगा, सीएसके की प्लेइंग इलेवन में Ruturaj Gaikwad, Devon Conway, Shivam Dube, Ambati Rayudu, Moeen Ali, M S Dhoni, Robin Uthappa, D J Bravo, Simarjeet Singh, Maheesh Theekshana, Mukesh Choudhary, ये ग्यारह प्लेयर्स है। यहां पे रविंद्र जडेजा आउट हो चुके हैं इंजरी के चलते। दोस्तों इनका जो बैटिंग ऑर्डर है ना वो थोड़ा सा कंफ्यूजन में रहता है, कभी किसी को ऊपर भेजा जाता है, कभी किसी को। यहां से देख लेना, ये राइट हैंड लेफ्ट हैंड, यहां पे अगर लेफ्ट हैंड ही आउट होता है तो आपको शिवम दुबे ऊपर दिखेंगे, और अगर ऋतुराज गायकवाड़ आउट होता है तो आपको अंबाती रायडू दिख सकता है। लेकिन लास्ट मैच में अंबाती ऋतुराज गायकवाड़ आउट हुए, इसके बावजूद इन्होंने शिवम दुबे को ऊपर भेजा था। तो ये चीजें अभी तक है वो इस टीम की समझ में नहीं आई है। बाकी यहां से ये चीज फॉलो कर लेना, समरजीत और मुकेश चौधरी पावर प्ले में, और डेथ में गेंदबाजी है वो डीजे ब्रावो, मुकेश चौधरी, या फिर आप लोग बोल सकते हो कि समरजीत यहां पे आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए दिख सकते हैं। फुल स्टैट्स बेस्ड इन्फो की बात करते हैं तो देखिए ऋतुराज गायकवाड़ और डिवॉन कॉनवे ओपन कर रहे हैं, दोनों का ही अभी तक सीजन काफी बढ़िया। देखिए लास्ट के कुछ मैचेस यहां पे ऋतुराज गायकवाड़ के लिए काफी बढ़िया रहे। वेन्यू पे इक्कीस का, यहां पे हेड टू हेड में देखोगे तीस का एवरेज रहता है, यहां पे वेन्यू का देखोगे तीन का एवरेज है, एक मैच खेले तीन रन, लेकिन जैसे इंजरी के बाद लौटे हैं भाई धमाका कर रखा है, चेन्नई की जीत में इनका मेन रोल है। यहां से आप स्मॉल लीग में या तो दोनों के साथ जा सकते हो या फिर इन दोनों में से ना वो किसी एक को ड्रॉप कर सकते हो। आप डिवॉन कॉनवे को भी ड्रॉप कर सकते हो, आप ऋतुराज गायकवाड़ को भी ड्रॉप कर सकते हो, जिससे कि होगा क्या कि अगर आप सही चॉइस करते हो तो आपके पास एक अदर ऑप्शन बन जाता है, और दोस्तों अदर ऑप्शन बन जाता है तो वहां पे आप गेम बदल सकते हैं। शिवम दुबे एक बढ़िया ऑप्शन है, वन डाउन अगर बैटिंग कर रहे हैं, वेन्यू पे देखोगे सात मैच में एक सौ इक्कीस रन है, हेड टू हेड में छह मैच में नवासी, हेड टू हेड में कहीं ना कहीं फंसे हैं। बाकी देखिएगा सीजन ओवरऑल एवरेज आप लोग मान सकते हैं शिवम दुबे के लिए एक गेम चेंजर पिक है। अंबाती रायडू मेरे फेवरेट रहते हैं, लास्ट मैच लास्ट के दो तीन मैचेस में ऑफकोर्स इन्होंने परफॉर्म नहीं किया है, सैंतीस का एवरेज रहता है, वेन्यू पे देखोगे बाईस का एवरेज रहता है, टू डाउन बैटिंग कर रहे हैं। जहां तक WANKHEDE की टाइप की पिच है तो WANKHEDE पिच पे ये एक बहुत बढ़िया गेम चेंजर। देखिए दोस्तों अगर यहां पे सीएसके की टीम पहले बैटिंग करती है तो यहां से एक प्लेयर मैं आपको बोलूंगा अंबाती रायडू, जो बहुत बढ़िया पिक आपके लिए बन सकती है और गेम चेंजर पिक बन सकती है। अगला नाम मोइन अली का आता है। अब देखिए लास्ट मैच में मोइन अली को थोड़ा सा नीचे भेजा गया, जहां तक मुझे लगता है कि इनकी पोजीशन है ना वो वन डाउन होनी चाहिए और आज के मैच में आपको वन डाउन दिख भी सकते हैं। चार मैच में एक सौ इक्कीस, वेन्यू पे देखिएगा पांच मैच में एक सौ तिरासी रन किए हुए, लास्ट मैच में बैटिंग से नहीं लेकिन बॉलिंग से इन्होंने तीन विकेट निकाली है। आज भी यहाँ पे आप देखोगे ईशान किशन लेफ्ट हैंड है, तिलक वर्मा लेफ्ट हैंड है, तो अच्छी खासी गेंदबाजी कर सकते हैं। एम एस धोनी थोड़ा सा नीचे आ रहे हैं, स्मॉल लीग में मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा, बाकी ग्रैंड लीग में ले सकते हो। रॉबिन उथप्पा नीचे चले गए हैं, तो जहां तक मुझे लग रहा है स्मॉल लीग में लेना एक बहुत बड़ा रिस्क होगा। छब्बीस का एवरेज है और वेन्यू पे अट्ठाईस का एवरेज रहता है। डीजे बराव दोस्तों आप लोग देखिए, ये देखिए इनके लास्ट के कुछ मैचेस देखिए, चार मैचेस में ना वो नौ विकेट निकाल चुके हैं। यहाँ पे आप लोग देखोगे इक्कीस मैच में तैंतीस विकेट है, अट्ठारह मैच में पच्चीस या फिर सॉरी छब्बीस विकेट है। तो एक विकेट टेकर गेंदबाज है, स्लोअर वन ज्यादा डालते हैं, स्लो पिच हो चुकी है, तो एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। आप इजीली कोई भी टीम पहले बैटिंग या फिर बॉलिंग करे, दोनों कंडीशंस में आप लेके जा सकते हो। समरजीत आपके पास एक ऑप्शन है, आप ट्राई कर सकते हो, डेथ में आपको दिख सकते हैं। उसके अलावा यहां से महीश तीक्षणा एक बढ़िया ऑप्शन है। हेड टू हेड में एक मैच में एक विकेट, वेन्यू पे एक मैच में एक विकेट, ये सीजन अच्छा जा रहा है महीश तीक्षणा के लिए। उसके अलावा मुकेश चौधरी जिसको काफी लोग लेके जाने वाले हैं, आ, लेकिन एक ही चीज बोलूंगा कि अगर यहां पे लास्ट टाइम जब PITCH REPORT मिलती है, अगर वहां पे जो है घास अगर कम बताई जाए तो वहां पे उस कंडीशन में मुकेश चौधरी को आप ड्रॉप कर सकते हो। अगर घास वगैरह होती है तो भाई आप मुकेश चौधरी को ले सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे यहाँ पे मैचेस होते जा रहे हैं, जो पेसर्स है शुरुआत में जो स्विंग वगैरह करते हैं उनके लिए थोड़ी सी जो मदद है वो कम हुई है, ये भी आपको चीज ध्यान में रखनी है। बाकी यहां से आप लोग देख सकते हो एमआई की प्लेइंग लिए उनके बारे में Rohit Sharma, Ishan Kishan, Tilak Varma, Simarjeet, Kieron Pollard, Tim David, Daniel Murugan, Kumar Kartikeya, Jasprit Bumrah, Riley Meredith. यहां पे डैनियल सैम्स और जसप्रीत बुमराह पावर प्ले में, डेथ में बुमराह और मेरेडिथ है वो गेंदबाजी करते हैं। यहां पे आप लोग देख सकते हैं फुल स्टैट्स प्लस इन्फो की बात करते हैं भाई, रोहित शर्मा और ईशान किशन ओपन कर रहे हैं। यहां पे अट्ठाईस का एवरेज हेड टू हेड में रहता है, ईशान किशन का चौंतीस का, वेन्यू पे पंद्रह का, और यहां पे रोहित शर्मा का पैंतीस का एवरेज रहता है वेन्यू पे। सीजन रोहित शर्मा के लिए थोड़ा सा बकवास आ रहा है, लेकिन ईशान किशन लास्ट के दो तीन मैचेस में फॉर्म में दिखे, वो भी उस कंडीशन में दिखे जब विकेट कीपिंग ऑप्शन है, इनको लेना ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, अदर कोई प्लेयर नहीं रहता, because हम तो जाते ही लेकिन काफी लोग ड्रॉप करके जाते और इसका फायदा हमें हो सकता था, लेकिन ये होने नहीं दिया गया क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन में यही मेन प्लेयर थे और आज भी यही मेन प्लेयर रहेंगे। तो ये दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक है। तिलक वर्मा एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेंगे। लास्ट मैच में छह रन किए, इक्यावन का एवरेज रहता है। लास्ट मैच जब खेले थे इक्यावन रन किए थे, वेन्यू पे अड़तीस का एवरेज रहता है। लास्ट मैच जब खेले थे अड़तीस किए थे। सीजन अभी तक मुंबई के लिए अगर हम लोग बात करते हैं तिलक वर्मा सबसे सक्सेस प्लेयर रहे हैं। और दोस्तों सूर्य कुमार यादव नहीं खेल रहे हैं, that's means कि वो आपको वन डाउन बैटिंग करते हुए दिखेंगे। और यहां पे अगर मैं आपको बोलूं तो आप इनको सीवीसी भी दे सकते हो। तिलक वर्मा एक बहुत ही क्लासिकल अमोंग the ground खेलने वाला, अटैक करने वाला बहुत शानदार बैट्समैन है। तो ये टॉप थ्री में टॉप थ्री के थ्री मुझे लगता है इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग ड्रॉप करना भी चाहो तो तीनों में से एक को अगर आप चाहो तो कर सकते हो, बट I hope कि मैं तीनों को ही अपनी टीम में लेके जाऊंगा। रमनदीप आपके लिए ग्रैंड लीग पिक्स बनते हैं, स्मॉल लीग में मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा, जी एल में ले सकते हो। कायरन पोलार्ड, दोस्तों यहां पे दो प्लेयर पे फोकस करना, ये जो दो प्लेयर है ना, कायरन पोलार्ड और टिम डेविड। देखिए अगर मुंबई की टीम पहले बैटिंग करती है तो यहां से आपके लिए एक गेम चेंजर निकल सकता है टिम डेविड, जैसा कि ये चौवालीस रन इन्होंने किए थे ना, सेम चीज ये रिपीट कर सकते हैं। कायरन पोलार्ड का तो सीजन ही अभी तक बकवास सा रहा है, लेकिन अगर एम आई की टीम पहले बैटिंग करती है, WANKHEDE की पिच है, बाउंड्रीज की लेंथ ज्यादा बड़ी होती नहीं है, यहां से आप लोग उठा सकते हो। जी हां, यहां से आप लोग उठा सकते हो, आप टिम डेविड को भी उठा सकते हो। जी हां, टिम डेविड एक बहुत अटैकिंग बैट्समैन है, टिम डेविड उठा सकते हो आप जब एम आई की टीम पहले बैटिंग करती है। डैनियल सैम्स पावर प्ले में गेंदबाजी करते हैं, अच्छे गेंदबाज है, कहीं ना कहीं आपको पहले बैटिंग आती है तो बैटिंग से भी पॉइंट दे सकते हैं, इंपॉर्टेंट भी करेंगे। मुर्गन अश्विन लगातार अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं अभी तक विकेटलेस नहीं रहे हैं। लास्ट के तीन चार मैचेस में हम लेके गए हैं, पांच मैच में दो विकेट हेड टू हेड में, वेन्यू पे तीन मैच में दो विकेट रहते हैं। सामने वाली टीम की जो बल्लेबाज है वो स्पिन को थोड़ा सा बेटर खेल लेते हैं। उसके अलावा यहां से आप लोग देख सकते हैं कुमार कार्तिकेय लास्ट मैच में इन्होंने दो विकेट निकाली है, चाइनामैन गेंदबाजी करते हैं, एक डिफरेंशियल पिक है। जसप्रीत बुमराह पांच विकेट इन्होंने लास्ट मैच में निकाली, तेरह में ग्यारह। वेन्यू पे देखोगे तो बत्तीस मैच में तैंतीस विकेट इन्होंने निकाली है। रैली मेरेडिथ, अगर यहां पे एम आई की टीम पहले बॉलिंग कर जाए तो उस वक्त है वो रैली मेरेडिथ मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, अदरवाइज मैं ड्रॉप कर सकता हूं। पहले बॉलिंग करती है तब ले सकता हूं, लेकिन अगर डिफेंड करती है उस वक्त मैं वो रैली मेरेडिथ को ड्रॉप कर सकता हूं। लास्ट के दो मैचेस में ये विकेटलेस गए, लेकिन पहले बॉलिंग करेंगे तो भाई जहां तक मुझे लगता है इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे और डिफरेंशियल पिक, बढ़िया डिफरेंशियल पिक आपके लिए बन सकती है। इस सीजन का जो लास्ट मैच हुआ था एम आई ने एक सौ पचपन किए थे, सीएसके ने एक सौ छप्पन किए थे, सीएसके मैच जीता था। तिलक वर्मा ने इक्यावन, सूर्या ने बत्तीस, मुकेश चौधरी ने तीन विकेट, यहां पे रोहित शर्मा वगैरह को शुरुआत में ही पवेलियन भेजा था, ईशान किशन को बोल्ड किया था, डीजे ब्रावो दो विकेट, रायडू चालीस, उथप्पा तीस, सैम्स को चार विकेट और यहां पे जयदेव उनाडकट को है वो दो विकेट मिली थी। ये लास्ट सीजन का मैच था। बाकी यहां पे ये देखोगे यहां पे रायडू ने भी परफॉर्म किया, मोइन अली का भी है, पोलार्ड का भी है, ट्रेंट बोल्ट है नहीं, पोलार्ड ने रन भी किए थे, डिकोक है नहीं, करण भी नहीं है, मोइन अली ने एक विकेट भी निकाली। ये लास्ट सीजन का मैच है, इसको आप देख सकते हैं। लेकिन यहां से ये जो मैच था ना, यहां से मेरे लिए तिलक वर्मा इंपॉर्टेंट रहेंगे अगर एम आई की टीम पहले बैटिंग करती है। उसके अलावा डीजे ब्रावो, उसके अलावा यहां से आप देखोगे तो अंबती रायडू अगर सीएसके की टीम पहले बैटिंग करती है। ये तीन मेरे दिमाग में है, इंपॉर्टेंट पिक है और यहां ये गेम चेंजर भी है, इनमें से दो तो ये गेम चेंजर भी है, सिलेक्शन थोड़ा सा कम ही दिखेगा आपको। प्लेयर्स बैटल की बात करते हैं भाई, रोहित शर्मा, मुकेश चौधरी ने इसी सीजन आउट किया था, आपको याद होगा। डीजे ब्रावो ने पांच बार, मिचेल सेंटनर ने तीन बार, रविंद्र जडेजा ने तीन बार, दो तो भाई खेल नहीं रहे, बाकी डीजे ब्रावो पे फोकस कर सकते हो, स्ट्रगल है। सूर्य कुमार यादव भी आप लोग देख सकते हैं बाहर जा चुके हैं, अगर खेलते हैं तो इनका भी आप लोग देख सकते हैं, स्टेट्स यहां पे डाले हुए हैं। ईशान किशन की बात करते हैं, रविंद्र जडेजा जीरो बार आउट, मिचेल सेंटनर ने एक बार, डीजे ब्रावो ने एक बार आउट किया है, मुकेश चौधरी ने एक बार लास्ट मैच में इसी सीजन में बोल्ड किया था इनको।
बाकी कायरॉन पोलार्ड की बात करते हैं, एक बार आउट किया इनको डिवान प्रिटोरियस ने, डीजे ब्राउन ने दस बार आउट किया लेकिन पिटाई भी है। सेंटनर ने एक बार, रविंद्र जडेजा ने तीन बार जो कि रूल्ड आउट हो चुके हैं, शायद नहीं खेलेंगे। महेश तीक्ष्णा ने एक बार, अंबाती रायडू का देखोगे सैम्स ने एक बार, दो बार किया जसप्रीत बुमराह ने, जसप्रीत बुमराह के सामने स्ट्रगल है। उसके अलावा मुर्गन अश्विन ने एक बार, यहां से ऋतुराज गायकवाड़ का देखोगे सैम्स ने एक बार और मुर्गन ने एक बार आउट किया हुआ है। रॉबिन उथप्पा का देखोगे जसप्रीत ने दो बार, मुर्गन ने दो बार, जयदेव उनादकट ने तीन बार, तो कहीं ना कहीं स्ट्रगल है, थोड़ा सा नीचे भी आ रहा है। उसके अलावा आप देखोगे एम एस धोनी का, जयदेव ने एक बार और जसप्रीत बुमराह, ये जसप्रीत बुमराह ने तीन बार आउट किया है और स्ट्रगल किया है एम एस धोनी ने जसप्रीत बुमराह के सामने, और ये बैटल्स आपको देखने को मिल सकता है। I hope आपको यहां से कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अब चलिए आपकी टीम कैसी होनी चाहिए इस पे हम लोग है वो डिस्कशन कर लेते हैं कि किस किस प्लेयर को आप लोग इजीली है वो अपनी टीम में पिक कर सकते हो, किस किस टीम प्लेयर को आप लोग ले सकते हो। देखिए सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में चलते हैं। डायरेक्टली ईशान किशन है, बाकी जी एल खेलते हो तो जब पहले बैटिंग करती है चेन्नई की टीम तो उस वक्त आप लोग एम एस धोनी को ले सकते हो। अगर चेन्नई की टीम पहले बैटिंग करती है तब ले सकते हो। बाकी यहां पे ईशान किशन सेफ है। बैटिंग में गायकवाड़, डिवॉन कॉनवे, यहां से सिंपल सी चीज कर सकते हो कि दोनों में से एक को ड्रॉप कर सकते हो, दोनों में से एक को ड्रॉप कर सकते हो, डिवॉन कॉनवे को ड्रॉप कर सकते हो, ऋतुराज गायकवाड़ को ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि यहां पे अगर आपकी राइट चॉइस बनी तो भाई वहां पे आपका गेम बदल सकता है, आपके पास एक एक्स्ट्रा चॉइस बन जाएगी, या तो ये दोनों या फिर दोनों में से एक है वो जल्दी आउट हो सकता है। तिलक वर्मा को मैं यहां से लूंगा। अब देखिएगा शिवम दुबे, अंबाती रायडू, रॉबिन उथप्पा, मैंने रोहित शर्मा को लिया, लेकिन यहां से एक चीज बोलूंगा, इनमें से इनमें से एक को ले सकते हो। एक चीज ऊपर से एक को ड्रॉप करके आप अंबाती रायडू को ले सकते हो ऊपर से, जैसा कि मैंने आपको बोला ना डिवॉन कॉनवे और जो ऋतुराज गायकवाड़ है उनमें से किसी को भी ड्रॉप करके आप लोग है वो अंबाती रायडू को ले सकते हो। बाकी मैं यहां से आपको उथप्पा सजेस्ट नहीं करूंगा, शिवम दुबे, अंबाती रायडू, तो मेरी फर्स्ट चॉइस है वो अंबाती रायडू रहेगा। ऑलराउंडर में मोइन अली हो गए, बाकी ये खेलेंगे नहीं। डैनियल सैम्स हो गया, Kieron Pollard team, Kieron Pollard की बात करते हैं, एम आई की टीम पहले बैटिंग करती है, उस कंडीशन में आप लोग फोकस कर सकते हो, अदरवाइज ड्रॉप कर सकते हो। यहां से एक जो प्लेयर मैं आपको सजेस्ट करूंगा टिम डेविड। दोस्तों एम आई की टीम अगर पहले बैटिंग कर जाए, टिम डेविड एक गेम चेंजर प्लेयर बन सकते हैं। टिम डेविड एक शानदार प्लेयर है, हिटर गेंद हिटर बल्लेबाज है, अटैक करते हैं, बाउंड्रीज की लेंथ छोटी है, तो एम आई की टीम पहले बैटिंग कर जाए, आप तिलक वर्मा को भी ड्रॉप करके जो है टिम डेविड की तरफ आ सकते हो, इजीली आ सकते हो। ये चीज का आप लोग ध्यान में रखेंगे। बॉलिंग सेक्शन में मैंने ब्राउ को लिया, बुमराह को लिया, मैंने थिक्सना को लिया। मुकेश चौधरी का यही बोलूंगा, अगर ज्यादा घास वगैरह होती है ले सकते हो, अदरवाइज ड्रॉप कर सकते हो। मुर्गन अश्विन आपके पास एक ऑप्शन है। मैंने क्या किया, मैंने यहां से फिर रैली मेरेडिथ, अगर एम आई की टीम पहले बॉलिंग कर जाती है, अगर एम आई की टीम पहले बॉलिंग कर जाती है तो आप रैली मेरेडिथ को ले सकते हो, लेकिन अगर एम आई की टीम पहले बैटिंग करती है डायरेक्ट यहां से इसको ड्रॉप करो और यार इसको लेते हैं, फिर फिर है ना वो हम टिम डेविड को लेते हैं, लेकिन पहले बॉलिंग करते हैं तो वहां पे जा सकते हो और यहां पे तिलक वर्मा को आप टिम डेविड को उस टाइप है वो ड्रॉप कर सकते हो। ये चीज आप लोग ध्यान में रखेंगे। टीम का प्रीव्यू की बात करते हैं, कुछ ऐसा रहेगा। जहां तक मैंने आपको बता दिया कंडीशन वाइज क्या क्या चेंजेस आप कर सकते हैं वो मैंने आपको वीडियो में क्लियर कर दिए। बाकी कैप्टन वाइज कैप्टनसी देखिएगा, मैक्सिमम लोग यहां पे जाएंगे भाई, मैक्सिमम लोग यहां से जाएंगे। अब देखिएगा अगर वन डाउन ये बंदा बैटिंग करता है तो मैं आपको सी इसको बोल करने को बोलूंगा, लेकिन अगर ये लास्ट मैच की तरह पांच नंबर पे आए तो भाई मत करना। अब वन डाउन आएंगे कि नहीं आएंगे ये तो आपको टॉस के बाद टेलीग्राम चैनल पे मेंशन कर दिया जाएगा, तो वहां पे लिंक है, आप ज्वाइन कर लेना। और वाइस कैप्टन, वाइस कैप्टनसी बताए मेरी कौन होगी। वाइस कैप्टनसी यहां से रोहित शर्मा और ईशान किशन में से आप किसी को दे सकते हो। सेफ तो वैसे आपके लिए ये रहेंगे। बाकी मैंने क्या किया, मैंने कैप्टनसी मोइन अली को दे दी, वाइस कैप्टनसी मैंने रोहित शर्मा को दे दी। अब आप बड़ा गेम खेलना चाहो रोहित शर्मा को कैप्टनसी दे सकते हो। यहां से एक चीज ये कर सकते हो कि अगर एमआई की टीम पहले बॉलिंग करे तो आप बुमराह को वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, और डीजे ब्रावो को अगर चेन्नई की टीम पहले बॉलिंग करती है। ये इनिशियल टीम है, फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए टेलीग्राम चैनल से जुड़िए और फायदा उठाइए। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।